रायबरेली में नई दिल्ली से चलकर मालदा टाउन जाने वाली न्यू फरक्का एक्सप्रेस डिरेल हो गई। इस हादसे में ट्रेन के इंजन सहित छह बोगियाँ पटरी से उतर गई हैं। इस ट्रेन हादसे में नौ लोगों की मौत बताई जा रही है, जिसमें दो बच्चों भी शामिल हैं। साथ ही इकतालीस लोग घायल हुए। अभी यात्रियों की मौत की का बढ़ सकता है। रायबरेली में हुए न्यू फरक्का एक्सप्रेस घटना पर सीएम ने मुआवजे का ऐलान किया है। सीएम ने मृतकों को दो लाख का मुआवजा व घायलों को पचास हजार का मुआवजा देने का ऐलान किया है। वहीं जिले की डीएम सुजाता सिंह ने मामले को संज्ञान में लिया है। उन्होंने बताया कि सभी घायलों की जिला अस्पताल इलाज के लिए भेज दिया गया है। हादसे से स्टेशन व आसपास अफरा-तफरी का माहौल छाया हुआ है। लोग चिल्लाते हुए जान बचाने के लिए इधर-उधर भागने लगे। आसपास के लोग फौरन मदद को दौड़ पड़े। घटनास्थल पर स्थानीय लोग और हरचंदपुर स्टेशन के पास स्टाफ मौजूद हैं। बताया जा रहा है कि ट्रेन हरचंदपुर के आउटर के पास डीरेल हुई है। आपको बता दें कि यह ट्रेन मालदा से रायबरेली होते हुए दिल्ली जा रही थी। स्थानीय लोगों व स्टेशन के कर्मचारियों द्वारा रेस्क्यू का कार्य जारी है। डीजीपी ओपी सिंह ने घटना का संज्ञान लिया है। एनडीआरएफ की टीमें रायबरेली के लिए हुई रवाना हो चुकी हैं। दो एनडीआरएफ की टीम में लखनऊ और वाराणसी से रवाना हुई हैं। सीएम योगी ने अधिकारियों को दिए निर्देश। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हादसे का संज्ञान लिया है। उन्होंने जिलाधिकारी, एसपी, स्वास्थ्य अधिकारियों और एनडीआरएफ को हर संभव मदद पहुंचाने का निर्देश दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एनडीआरएफ की टीमें मौके पर रवाना कर दी गई हैं। स्थानीय पुलिस और एंबुलेंस भी मौके पर है। घायल लोगों को स्थानीय अस्पताल ले जाया जा रहा है।